ओ जी पूनम की है रात बालाजी आज थाने आणो, ओ थाने कोल निभाणो है। और बहुत बड़ा संयोग है कि hanuman जयंती के दिवस पर आज पूर्णिमा और शनिवार साथ में, इससे बड़ा संयोग। कीर्तन की है रात, पूनम की है रात बालाजी आज थाने आणो है। पूनम की है रात, पूनम की है रात बालाजी आज थाने आणो है, थाने को निभाणो है। पूनम की है रात, पूनम की है रात बालाजी आज थाने आणो है। पूनम की है रात। ओ, ओ, दरबार बालाजी ऐसो सजो प्यारो दयालु आपको। दरबार बालाजी ऐसो सजो प्यारो दयालु आपको। सेवा में ओ बाला सगड़ा खड़ा दिखे, हुक्म बसी आपको। सेवा में थारी, सेवा में थारी माने आज बिछ जानो है। सेवा में थारी, सेवा में थारी माने आज बिछ जानो है, थाने कोल निभाणो है। कीर्तन की है रात, पूनम की है रात बालाजी आज थाने आनो है। पूनम की है रात। ताली के साथ में हाँ जी बोले बजरंग बली की। ओ जब जब मैंने तुम्हें पुकारा, जब जब मैंने तुम्हें पुकारा, जब जब भक्तों ने। अच्छा, आप में से कितने लोग ऐसे बैठे हैं जिसके कभी बालाजी काम आए हो ना? जिन नहीं, ऐसे नहीं। देखिए, अब यूं कहने में तो सभी लोग ये कहेंगे कि साहब भगवान तो काम ही आते हैं, लेकिन जिसके मन में कभी ऐसा आभास हुआ हो कि आज मेरे साथ में hanuman जी महाराज ने कृपा कर दी, कभी भी जीवन में झूठे मत उठाना हो। बहुत अच्छी बात, बस आप तो सुमिरन करो, क्योंकि अष्ट सिद्धि नवनिधि के दाता और भक, भक्तों के हो तुम भाग्य भाग्य विधाता। तो एक बार बड़ी मीठी ताली के साथ में बोलो एक बार, ओ जी जब जब भक्तों ने तुम्हें पुकारा, जब जब भक्तों ने, जब जब भक्तों ने, जब जब भक्तों ने तुम्हें पुकारा, तुमने दिया सहारा। जन्म जन्म से, जन्म जन्म से दास हो बालाजी तुम्हारा, बालाजी तुम्हारा। जब जब मैंने तुम्हें पुकारा, जब जब मैंने तुम्हें पुकारा, तुमने दिया सहारा। जन्म जन्म से, जन्म जन्म से दास हो बालाजी तुम्हारा, बालाजी तुम्हारा। आराम से बजाओ और कुछ मत सोचो। बड़े वीर बजरंग बली की जय हो। हो जागरण की है तैयारी और मैं भजन करा जमकर, बालाजी मत देर करो। जागरण की है तैयारी, मैं भजन करा जमकर, बालाजी मत देरी करो। बातो थारो बाला भजना में आने को, धनी मत देरी करो। क्या थक गए पीछे वाले लोग?
भजना सुथाने भजना सुथाने, अरे भजना सुथाने माने आज रिझाणो है, भजना सुथाने। देखिए अभी मैं जब अंदर गया तो hanuman जी के सवामणी होती, रोड चढ़ता है, और hanuman जी के मुंह पर पूरा लड्डू चिपकाया हुआ था। मेरा प्रश्न है कि उस लड्डू को चिपकाने से क्या hanuman जी उसको खाएंगे? माता बहन एक अक्सर कोई भी प्रसाद जब चढ़ाती है तो कोई भी मिठाई लेके देवी देवता देवी देवता की तस्वीर या जो मूर्ति होती है, मिठाई का टुकड़ा लेके उसके मुंह में जोर से दबाने की कोशिश करती है कि चिपकी रहे, नीचे नहीं गिरे। क्या ऐसा करने से भगवान के पेट में वो भोजन जाता है? वैज्ञानिक दृष्टि से देखें तो इसका कोई अर्थ नहीं है, लेकिन आध्यात्मिक रूप से देखें तो मित्रों, जिस प्रकार से शब्द जो है वो भजन बनकर भाव बनते हैं और भाव जो है वो भगवान से जोड़ता है, उसी प्रकार से हम जब भोग लगाते हैं तो प्रभु से कामना करते हैं कि हे प्रभु, ये मीठा भोग आपके चरणों में, ये मिठास आप हमारे जीवन में रखना, क्योंकि हम आपको मीठा भोग चढ़ा रहे हैं तो हमारे जीवन में आपकी कृपा दृष्टि बनी रहे, ये कृपा दृष्टि बनी रहे, हमारे जीवन में मिठास बनी रहे। और इसलिए मैंने कहा भजना सू थाने आज रिझाणो है। नारियल चढ़ाया आपने, गोटा चढ़ा, वह सालासर दरबार में तो टनों बंद गोटे चढ़ जाते हैं, लीला नारियल, सूखा नारियल, जोत होती है, अग्नि प्रज्वलित होती है। लेकिन मित्रों, ये जागरण जो है, ये संतों ने श्रेष्ठ तरीका बताया है कि हम दुनिया से बाहर निकलकर थोड़ी देर के लिए दुनियादारी से बाहर निकलकर यहाँ पर थोड़ा आराम से हो जाएं, क्योंकि टेंशन तो किसी की मिटती नहीं है जी। और मैं आपसे निवेदन करता हूं कि जब आप घर जाएंगे, जैसे जैसे कदम आपकी घर की तरफ बढ़ेंगे, जैसे जैसे आपकी गली नजदीक आएगी, तो दो तीन बातें दिमाग में आएगी पहले कि यार ये करना था और वो करना था। फिर थोड़ा गली के अंदर घुसेंगे तो पांच सात बातें और करीब आ जाएगी। तीन चार घर दूर रहोगे तो पंद्रह बीस बातें आके दिमाग में घुस जाएगी। और जैसे घर के अंदर प्रवेश कर जाओगे, वो सारी दुनियादारी की बातें फिर से आपको भोगनी पड़ेगी। लेकिन यहां तो चिंताओं से बहुत दूर आके बैठे हो। किसी को कोई है क्या चिंता? अभी किसी को दुकान याद है, किसी को घर याद है? तो याद है तो सिर्फ hanuman जी महाराज का दरबार है। दोनों हाथों को उठा के एक बार, अरे भजना सू थाने, भजना सू थाने माने आज रिझाणो है, भजना सू थाने, भजना सू थाने माने आज रिझाणो है, थाने कोल निभाणो है। punam ki hai raat balaji, पूनम की है रात बालाजी। ट्यूब पंचर में जो क्यों लाग रही हो? धीरे धीरे हवा प्रेशर कम हो रहा है, नहीं है ना? hanuman जी महाराज की कृपा है। दोनों हाथों को खड़ा कर एक बार बोल दे, पूनम की है रात बालाजी, पूनम की है रात बालाजी, ओ जी पूनम की है रात, पूनम की है रात, पूनम की है रात बालाजी, आज थाने आनो है, थाने कोल निभाणो है, पूनम की है रात। क्या बात है जी, बहुत सुंदर बजाया ताली के साथ में। मैंने कहा ओ अरे जोधाना के भक्त बुलाते, जोधपुर के भक्त बुलाते, बुरा तालाब में भक्त बुलाते, रोकड़िया है भक्त बुलाते, भक्त बुलाते तुमको आना पड़ेगा, जो वादा किया वो। क्योंकि जब सीता जी के लिए वचन किया तो आपने उस वादे को निभाया। लक्ष्मण जी मूर्छित हुए, आपने वचन दिया कि ये मेरा काम है, संजीवनी बूटी लाकर वचन निभाया। कलिकाल में तो अनेकों लोगों कर जीवन में आपकी कृपा हुई, आज की रात में भी ऐसे ही कुछ आनंद हो जाए। एक बार बोलो, अरे जोधाना के भक्त बुलाते, गुड़ा तालाब में भक्त, रोकड़िया में भक्त बुलाते, हे भक्ति बुलाते तुमको आना पड़ेगा, जो वादा किया वो, जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा, निभाना पड़ेगा। और अंत में जो कुछ बण्यो म्हासू अर्पण करा थाने, बालाजी स्वीकार करो। बलवीर बजरंग बली की। जो कुछ बण्यो म्हासू, फूल री जगह पाखड़ी हाजिर है सा, जो कुछ बण्यो म्हासू अर्पण करा थाने, बालाजी स्वीकार करो।
नादान सु गलती, बोलो नादान, कानों को पकड़कर बोलना, ओ नादान सु गलती होती ही आई है, बालाजी मत ध्यान धरो हो। भक्ति मंडलियो भक्ति मंडलियो थारो दास पुराणो है। भक्ति मंडलियो भक्ति मंडलियो थारो दास पुराणो है, थान को ले निभाणो है। कीर्तन की है रात बाला। थोड़ा थोड़ा मैं आ जाता हूं आनंद करने के लिए। पढ़ाओ। बड़े वीर बजरंग बली की जय हो। पाव में घुंघरू हो, पाव में घुंघरू बांध के नाचे, पाव में घुंघरू बांध के नाचे, पाव में घुंघरू बांध के नाचे, जपे राम की माला हो बजरंग बाला, जय हो बजरंग बाला, जय हो बजरंग बाला, जय हो बजरंग बाला। पाव में घुंघरू हो, पाव में घुंघरू बांध के नाचे। क्या बोल रहा बेटा? मेरे गाना वैसे गाओ ना, हो क्यों कर रहे हो? हैं? ये संस्कारों का बीजारोपण है। पाव में घुंघरू बांध के ना, पाव में घुंघरू, पाव में घुंघरू, पाव में घुंघरू, अरे पाव में घुंघरू बांध के नाचे, जपे राम की माला हो बजरंग बाला, जय हो बजरंग बाला, जय हो बजरंग। ओ सिया राम ही राम पुकारे, ओ सिया राम ही राम पुकारे, हो हनुमत असुरी। अब एक बार जयकारा बोलना मेरे साथ, बलवीर बजरंग बली की। ओ हनुमती जाय असुरी संघारे, अरे सीता की सुध लेने खातिर, ओ सीता की सुध लेने खातिर क्या से क्या कर डाला हो बजरंग बाला, जय हो बजरंग बाला, जय हो बजरंग बाला, जय हो बजरंग बाला। ओ तेरे बल का पार न पाया, ओ तेरे बल का पार न पाया, हो जा हो तुझे जहां सिमरूं वहां पाया, हो तुझे। बस अंतिम बात, मैं सभी बुरा भरा पूरा मंच है। आज मेरा बड़ा सौभाग्य है मित्रों कि एक तरफ हमारे धर्म की धुरी, धर्म के जो आधार है, ऐसे महापुरुष जिनकी दिव्य कृपा पूरे हिंदुस्तान में बरसती है, ऐसे परम पूज्य संत चरणों की उपस्थिति है। एक तरफ हमारे विश्व हिंदू परिषद के क्षेत्रीय प्रमुख आदरणीय भंवर जी भाई साहब हैं। मैं आपको एक निवेदन करना चाहता हूं, मेरी बात को अंतिम सुन लेना, बीच में भाई साहब ओ सर दाता जल्दी से पिला के साइड हो जाओ, आप पिलाओ पानी, लेकिन व्यवस्था होगी। हमारी परंपराएं क्या है, ध्यान से सुनना। जैसे आप जोधपुर में आके रहे हो, आप में से बहुत सारे लोग जोधपुर के आसपास के गांवों से आए हैं, और लगभग ये जो इलाका है ये तो पूरा बाहर से ही है। अब एक कल्पना करें मित्रों कि मंदिर कैसे बनता है, उसका छोटा सा उदाहरण बता दो। हमारे विश्वास क्या है, भारत की ये हिंदू परंपरा का आधार क्या है। भाई साहब एक मिनट के लिए, दो मिनट के लिए रुक जाओ वहीं पे बस, और मेरी बात झूठी निकले तो आप मुझे बताना, और आप, मैं ये कह रहा हूं कि आप प्रयोग करके देखना कि ऐसा होता कि नहीं होता। आप अपने गांव जाओ ना कभी, या गांव नहीं जाओ, कभी भी शहर से बाहर जाओ, और आपको यदि मन में जच जाए कि यार यहां पर कोई मंदिर होना चाहिए, यदि मन में जच जाए तो मैं आपको एक प्रयोग करता प्रयोग बता रहा हूं, आप करके देख लेना कि विश्वास क्या होता है। आप एक त्रिकोण आकार का कोई पत्थर सड़क के किनारे पड़ा हो, त्रिकोण आकार का जो पत्थर है और पत्थर जैसे ही पड़ा है, आपको सिर्फ इतना करना है कि उस पत्थर को उठाना, थोड़ा साफ करना, धोना और एक नीचे शिला लगा देना। उस पत्थर पर दो रुपए की माली पन्ने लगाकर और एक अगरबत्ती रख दिया करके चले जाना। हो सकता है कि दूसरे दिन वहां पर आपको एक नारियल चढ़ा हुआ मिले।
तीसरे दिन दो चार नारियल और चढ़े हुए मिले। चौथे दिन कोई पीन को कोई ब्याह कर आता वेला तो बैठे और कोई पांच सात नारियल, किसी का काम बन जाए, कोई रोज रो आगो निकले गाड़ी रो बजट खातो का तो मिट जावे, रुक जावे, और उस ड्राइवर की नजर पड़ेगी इधर तो एक छोटे से hanuman जी बैठे, बोले कि भगवान मैंने बचा लिया। कोई पैसे वाला बोले ऑटो बढ़ा दे। थोड़े दिन बाद में कोई और चमत्कार हो जाए, बोले छतरी बना दे ऊपर। तो जितने भी मंदिर है ना, उनकी परंपरा है दोस्तों कि हमारा विश्वास है कि हमने पत्थर में भगवान को देखा है, हमने पीपल में भगवान को देखा है, हमने गौ माता में भगवान को देखा है। भारत इस विश्व का सबसे श्रेष्ठ देश है और भारत की हिंदुआ परंपरा विश्व में इसकी कोई बराबरी नहीं कर सकता, क्योंकि हमने एक पत्थर को भी भगवान के रूप में पूजवा दिया, लोगों की आस्था का केंद्र बना दिया। दोनों हाथों को उठाकर एक बार, हो तेरे बल का पार न पाया, हो तुम्हें जहां से वीरू वहां पाया। तेल सिंदूर चढ़ावो तेरे, हो तेल सिंदूर चढ़ावे जिनका, तेल सिंदूर चढ़ावे बाला, जिनका संकट टाला हो बजरंग बाला, जय हो बजरंग बाला, जय हो बजरंग। हो रे हो।